सब्सक्राइब कीजिए हमारे यूटूब चेनल हिंदी टूटोरियल्स को और इस घंटी को दबाना बिलकुल भी ना भूले हमारी लेटेस्ट टेकनोलोजी वीडियो सबसे पहले देखने के लिए हेलोई नमस्कार दोस्तो मैं हूँ की संसरो जो आप देख रहे हमारा यूटूब चेनल हिंदी टूटोरियल्स दोस्तो आज का ही वीडियो बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है जिया दोस्तो बहुत ही ज्यादा आपके लिए क्योंकि हमारा मोबाइल फोन कभी भी खराब हो सकता है कभी भी चोरी हो सकता है कभी भी हमारे मोबाइल फोन को कुछ भी हो सकता है जिसकी वज़र से हमारे मोबाइल में जो डेटा है सब कुछ गायब हो सकता है और इसमें सबसे इंपॉर्टेंट चीज होते है हमारे कॉन्टेक्ट नमबर्स जो बहुत लोगों के चारे चारे contact number को दूसरे mobile phone में कैसे लाएंगे जिया दोस्तों बिना किसी software से बिना किसी application से तो इस वीडियो को सबसे पहले like कर दीजिए और इस वीडियो को end तक देखते रहे तो दोस्तों इस वीडियो में जो मैं आपको trick बताने वाला हूँ हो सकता है कुछ लोगों को पह देखते रहे जब दोस्तों आप अपना number save करते हैं कोई भी contact number जब आप save करते हैं तो यहाँ पर जैसे कोई भी number डाल कर लेते हैं उसके बाद इसे हम जब create पे जाते हैं यहाँ पर आप नाम डालके जो है direct save कर देते हो यही आपकी सबसे बड़ी गलती होती है यह contact number आपके mobile में save हो जाती है उसके बाद आपका mobile phone गया तो मतलब आपका number भी यह गया नहीं मिलने वाला लेकिन दोस्तों अगर यहाँ पर आप जो है Google contact में save कर देंगे यह number तो आपका number यह lifetime के लिए आपके pass हो जाएगा मतलब अगर आपका mobile phone चोरी भी हो जाता है तो अब भी आप इ email ID और password याद रखना होगा जो email ID में आप save करेंगे उसका email ID और password तो आपको यादी रहेगा क्योंकि Google account का password हर कोई जानता है तो यहाँ पर आपको जो है अपने email ID में कोई भी number save करनी है कोई भी number आप जब save करें तो आपको यहाँ पर अपने Google account में जो है अपना number save करना है ब option रहता है, contact number Google में save करने का, तो यहां से जो आप जो है number save करेंगे, अपने Google account में यहां पे आपको done कर देना है, उसके बाद यह number आपके लिए lifetime के लिए आपके पास हो जाएगे, और अगर मान लिजे आपसे गलती से यह contact number delete भी हो जाता है, तब भी आप आसानी से recover कर सकते हैं, तिस दिन के अंदर आप यह contact number आसानी से recover कर सकते हैं, बीना कोई application, बीना कोई sub-tare के, यह फिर अगर मान लिजे आपका mobile phone चोरी हो जाता है, तो आप सारे-सारे contact को कैसे पाएंगे, और मैं आपको बता देता हूँ, उसके लिए सिप आपको अपने email ID और password याद रखना है, जब भी आप नए mobile phone में अपना email ID और password से signing करेंगे, तो आपको जो है direct, आपको direct जो है contact आपके उस email ID में save रहेंगे, सारे के सारे contact आपके mobile phone में automatic आजाएंगे, अब मैं आपको बता देता हूँ, कि यहाँ पर जब number कोई आपसे delete हो जाता है, गलती से उसे कैसे पाएंगे, तो यहाँ पर आपको search करना है उसके लिए Google contact, जब आप यह सर्च करेंगे, तो आपको यहाँ पर पहला वाला page ही मिल जाता है, यहाँ पर आप देख सकते है Google contact का आपको इस पर क्लिक कर देना है, इस पर जब आप क्लिक करेंगे, तो यहाँ पर आपके सारे के सारे contact आजाएंगे, यहाँ पर आप देख सकते हैं, सब कुछ जो यह contact आपके आजाते हैं, तो उसके बाद आपको यहाँ पर तिन लाइन द पहले डिलीट किया था तो यह सेलेक कर सकते हैं फिर कश्टम यहाँ पर दिखा हुए आप साफ साफ 30 दिन के अंदर ही आपको यह रिकवर हो सकता है तो आप यहाँ पर सेलेक कर लिजी उसके बाद कुंफरम पर क्लिक करेंगे तो आपको जो है नंबर मिल जाएगा तो इस प्रकार दोस्तों आपका कभी भी नंबर जो है डिलेट नहीं हो सकता विना किसी सॉप्टेयर के आप आसानी से जो है अपने सारी सारे कॉंटेक्ट नंबर को जो है सेफ रख सकते हैं चोरी हो गया आपके लेशनल पे जो है डेली एक नए नए वीडियो आते रहते हैं